नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में D.El.Ed शिक्षा दिग्दर्शन द्वितीय सेमेस्टर से सामाजिक अध्ययन अध्याय दस, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल एवं जैवमंडल के विषय में ऑडियो आर्टिकल है। तो ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आइए जान लेते हैं वनों से होने वाले लाभ। यह बीटीसी 2015 में सोलह में पूछा गया है, वनों से होने वाले लाभ। तो इसके बारे में जान लेते हैं। वनों में अनेक प्रकार के पेड़ पौधे का भंडार होता है जो विभिन्न प्रकार के मानव के लिए उपयोगी है। पीपल के वृक्ष का हमारे लिए आध्यात्मिक महत्व तो है ही, साथ ही साथ वह अत्यंत गुणकारी भी है, क्योंकि यह प्रचुर मात्रा में ऑक्सीजन देकर मानव मात्र का कल्याण करता है। तथा वनों के बारे में जितना भी आप जानकारी ले सकते हैं, लिख सकते हैं, लेखन में लिख दें, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं कि परिभाषा ही सही होता है। परिभाषा भी तो बहुत सही होते हैं, पर आप अपने मन से भी लिख सकते हैं। वैसे तो सभी वृक्ष दिन के समय ऑक्सीजन छोड़ते हैं जो जीवन के लिए आवश्यक तत्व है, परंतु पीपल के वृक्ष में ऑक्सीजन प्रदान करने का अनुपात अन्य वृक्षों की तुलना में अधिक होता है। इसके अतिरिक्त नीम, बबूल, तुलसी, आंवला व शमी आदि वृक्षों का औषधि के रूप में विशेष महत्व होता है। वन मनुष्य के लिए ही नहीं अपितु समस्त जीवन जीव जंतुओं के लिए आवश्यक है। इनसे प्रकृति का संतुलन बनाए रखने में मदद मिलती है। आज वनों के अधिकाधिक कटाव से अनेक महत्वपूर्ण जंतु लुप्त हो गए हैं तथा अन्य जंतुओं के लुप्त होने का खतरा उत्पन्न हो गया है। वनराज सिंह यानी शेर की संख्या में निरंतर कमी आ रही है। जंगली हाथियों की संख्या भी लगातार घट रही है। यही हाल अन्य जंतुओं का भी है। वन ऋतु चक्र एवं प्रकृति में संतुलन बनाए रखने में सक्षम होते हैं। वन अधिक वर्षा के समय मिट्टी के कटाव को रोकते हैं तथा उसकी उपज शक्ति को बनाए रखने में सहयोग करते हैं। पेड़ पौधे अपनी जड़ों के द्वारा पृथ्वी के जल को अवशोषित करते हैं, जो पुनः वाष्पित होकर वायुमंडल में बादल का रूप ले लेते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप वर्षा होती है और यह चक्र निरंतर बना रहता है। परंतु मनुष्य की भी स्वार्थ लोलुपता एवं असंतोष की प्रवृत्ति से दिन प्रतिदिन वृक्षों की संख्या के असंतुलन की संभावना उत्पन्न हो गई है। यही कारण है कि भूमि का कटाव बढ़ रहा है, जिसके जलाशय प्रतिदिन सूखते जा रहे हैं। पानी की इस निरंतर कमी से जलीय जंतुओं की अस्तित्व खतरे में पड़ रहा है। अब आगे चर्चा रहेगा जैवमंडल के आधारभूत चारों जैविक तत्वों का बारे में। जीवों के विकास का वातावरण निम्न तत्वों पर निर्भर है। स्थलमंडल, जलमंडल, वायुमंडल, मानव मंडल मानव। तो इन्हीं पे जीवों के विकास का वातावरण है। तो पहले जान लेते हैं स्थल मंडल के बारे में। इसके अंतर्गत पृथ्वी की सतह एवं जल का वह भाग आता है जहाँ जैव जगत को जीवन विकास के लिए भोजन श्रृंखला, खनिज एवं ऊर्जा का प्रवाह गतिशील रहकर क्रियाशील रहते हैं। इसमें भी मिट्टी का योगदान विशेष महत्वपूर्ण है। मिट्टी में खनिज तत्व, वनस्पति तत्व, मिट्टी के कणों की वायु एवं वहाँ का जल, इन चारों का ही संतुलन व वो जीवों के लिए सार्थक, साधारण अथवा सामान्य या प्रतिकूल दशाएँ विकसित करते रहते हैं। अब जान ले जलमंडल के बारे में। पृथ्वी की सतह पर भूमिगत स्वच्छ व हल्का जल नदी है। झील व तालाब में एवं भूमिगत पाया जाता है। इस जल की स्थलमंडल का ही जीवन निर्भर है, जो जल महासागरों में पाया जाता है। यह संपूर्ण जल के जीवों के अनुकूलन व विकास का आधार है। यहाँ पर भूमि से प्राप्त अवसादों व चट्टानों से आवश्यक खनिज लवण, अन्य पोषक तत्व एवं सूर्य किरणों, तालाबों व तट के सागरों में प्राप्त होती रहती है। इस प्रकार जैव जगत की जीवन इकाई का नब्बे प्रतिशत भाग पेट्रोप्लाज्म से बनना होता है, जो कि उसे उपयुक्त पदार्थों के अवशोषण से प्राप्त होता है। वैसे स्थलमंडल पर मिलने वाले जल का भी आधार महासागरों से प्राप्त वाष्पीकरण एवं संघनन की क्रिया या जल चक्र की है। आगे जान लेते हैं वायुमंडल के बारे में। इससे पहले जलमंडल का था। वायुमंडल, इसमें मिलने वाली ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन आदि के संतुलित चक्रों को क्रियाशील रहने से वायु एवं सूर्य ताप तापमान में एक नमी के द्वारा जीवों की जीवनदान मिलता रहता है। श्वसन लेने व श्वसन निकालने में दिन व रात्र में अलग अलग गैसों का जीव जीव वनस्पति के माध्यम से संतुलित विकास होता रहता है। प्रकाश संश्लेषण विधि से नाइट्रोजन व कार्बन चक्र मिलकर भोजन श्रृंखला के विकास एवं ऊर्जा प्रवाह में सहायक करते हैं। इस प्रकार वायुमंडल के साथ जैव जगत के जटिल आपसी संबंध एक दूसरे पर छाए रहते हैं। यहाँ पर इस प्रकार जीवों के विकास का विशिष्ट वातावरण बनता है। अब आगे जैवमंडल के स्वरूप एवं प्रभावी तत्वों का वर्णन। जैवमंडल भूतल का महाप्राण है। इसके अंतर्गत भूतल के स्थल, जल एवं वायुमंडल में विकसित सरल से जटिल व्यवस्था वाले घटक अर्थात क्षेत्रवार विकसित विधित जीवों यानी कि बायोम मिलकर भौतिक भूगोलों के जैविक भूमंडल के स्वरूप का निर्माण करते हैं। इसके अंतर्गत वह संपूर्ण पर्यावरण आता है जिसके अंतर्गत जैविक क्रियाएँ सृजित व विकसित होकर विधित प्रकार से प्रगति करती है। इसी कारण जैवमंडल के प्रभावित तत्व व तत्व अजैविक होते हुए अध्ययन के लिए समान रूप से महत्वपूर्ण माने गए हैं। इसी कारण जैवमंडल के अध्ययन में जलमंडल, स्थलमंडल एवं वायुमंडल का अध्ययन इसमें महत्वपूर्ण बन जाता है। मोटे तौर पर जैवमंडल के अंतर्गत संपूर्ण वनस्पति जगत, प्राणी जगत, मानव एवं पशु तथा वनस्पति के मध्य के कड़ी, जीवाणु, कीटाणु, विषाणु व परपोषी जीव एवं उनका आवास सम्मिलित है। जैवमंडल के आधार में वनस्पति, पशु एवं पक्षी, मानव एवं सूक्ष्म जीव आते हैं। यह चारों ही आधारभूत जैव तत्व एक दूसरे से सहसंबंधित एवं परस्पर निर्भर हैं। फिर भी मानव का साम्राज्य इन सब पर ही है। आज तो वह विकसित तकनीक के द्वारा इन सब की किस्मों व नए वंशक्रमों का विकास कर सिर्फ़ अपने लाभ के लिए जीवों का विकास करता रहता है। दुर्भाग्यवश अत्यधिक लालची मानव के विकास के नाम प्रदूषण एवं एड्स जैसी व्यवधित अपने सिर पर ले लेती है, जिससे उनका संपूर्ण वातावरण एवं स्वयं मानव प्रजाति दोनों ही का अस्तित्व तेज़ी से खतरे में पड़ा जा रहा है। मानव मानव ने बीसवीं सदी में प्रकृति के अन्य जैविक एवं अजैविक घटकों में इतनी अधिक दूरी तक प्रवेश किया है कि वह अब न सिर्फ़ प्रकृति के संतुलन को ही नष्ट करने में लगा है, बल्कि वातावरण में अवांछनीय कार्य भी करने लगा है। जहरीली गैसों का विकास, विस्फोट, युद्ध के युद्ध में भीषण जीव संहार का प्रयोग, पहले आणविक हथियारों का विस्फोट, अणु विद्युत गृहों का दुर्घटनाओं, तेल का सागर तल पर बहाव व रिसाव, तेल के कुओं में कुवैत जैसी आत्मघाती आग जैसे हत्यारे घातक काम, रासायनिक हथियारों व बहुरूपी व जहरीली प्रदूषण आदि से संपूर्ण जैव जगत काँप उठता है। यही नहीं, वनस्पति का अंधाधुंध विनाश करने करके कुछ जीवों पर वनस्पति किस्मों को समूल नष्ट कर एवं कुछ अन्यों की अनुवांशिक में परिवर्तन कर वह उनके संतुलन को बुरी तरह से कुप्रभावित करता रहता है। यही नहीं, औद्योगिक विकास एवं स्वच्छंद सामाजिक जीवन के नाम पर उसने वातावरण को दूषित कर उसमें बहुस्तरीय घातक प्रदूषण को जो विकास किया है, स्वयं मानव के लिए आत्मघाती बनता जा रहा है। अतः वैज्ञानिक का पर्यावरण संतुलन, इको तंत्र का सुधार एवं उसका समुचित प्रबंध का नारा है। आज की सबसे आवश्यक पुरस्कार है, इस पर तत्कालीन कार्यवाही अनिवार्य है।
आज की सबसे आवश्यक पुकार है। इस पर तत्कालीन कार्रवाई अनिवार्य है पर्यावरण के ऊपर। अब आते हैं अति लघु प्रश्न में, स्थल मंडल के अंतर्गत क्या आता है? इसके अंतर्गत पृथ्वी के सतह एवं जल का भाग आता है। वह जैव जगत को जीवन विकास के लिए भोजन श्रृंखला, खनिज एवं ऊर्जा का प्रभाव गतिशील रहकर क्रियाशील रहते हैं। आगे है, जलमंडल से क्या आशय है? पृथ्वी की सतह पर भूमिगत स्वच्छ व हल्का जल, नदी, झील व तालाब में एवं भूमिगत जल पाया जाता है। इस पर ही स्थलमंडल की जीवन निर्भर है। वायुमंडल जीवों के लिए क्यों आवश्यक है? वायुमंडल से मिलने वाली ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन आदि के संतुलन के चक्रों के क्रियाशील रहने से वायु एवं सूर्य ताप तापमान में एक नमी के द्वारा जीवों को जीवन दान मिलता रहता है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण विधि से क्या आशय है? प्रकाश संश्लेषण विधि से नाइट्रोजन व कार्बन चक्र मिलकर भोजन श्रृंखला के विकास एवं ऊर्जा के प्रवाह में सहायक करते हैं। इस प्रकार वायुमंडल के साथ जैव जगत के जटिल आपसी संबंध एक दूसरे पर छाए रहते हैं। यहाँ इस प्रकार जीवों के विकास का विशिष्ट वातावरण बनता है। लास्ट प्रश्न है, जैवमंडल के अंतर्गत क्या आता है? जैवमंडल के अंतर्गत आधार में वनस्पति, पशु एवं पक्षी, मानव एवं सूक्ष्म जीवन आते हैं। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।